Hi welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं तुम्हारे लिए एक्सप्लेन करने वाला हूँ दो अमेजिंग इवेंट्स को, जिसमें से एक होने वाला है BGMI में आने वाला एक मटेरियल इवेंट, जहाँ पे आपको भर भर के materials और mini materials मिलने वाले हैं। और दूसरी चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो होने वाला है BGMI में आज के दिन ही आए हुए अल्टीमेट सेट के बारे में, जिसका नाम है ग्लेशियल ब्राइट सेट। और बताने वाला हूँ कैसे तुम इस इवेंट से mini material और मटेरियल निकाल सकते हो, वो भी सिर्फ 10 UC में। तो इसलिए वीडियो में एंड तक जरूर बने रहना। ये सेट लुक वाइज तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और इसका इमोट भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। तो अभी तक तुम लोगों ने BGMI में अल्टीमेट जूते देखे होंगे, BGMI में अल्टीमेट चश्मे देखे होंगे, लेकिन इस इवेंट में तुम्हें अल्टीमेट स्कार्फ मिलने वाला है। तो इस इवेंट से तुम कैसे फायदा उठा सकते हो ये मैं तुम्हें इस वीडियो में प्रॉपर डिटेल से बता देने वाला हूँ। तुम यहाँ पे देख सकते हो ये इवेंट 28 अक्टूबर को गेम में आया है और 29 नवंबर तक गेम में रहने वाला है। और इस इवेंट की सबसे खास बात यह है कि तुम्हें दिन की पहली स्पिन सिर्फ 10 UC में मिलने वाली है, तो तुम लगभग 30 के करीब में स्पिन कर सकते हो अगर तुम 10 UC से रोज भी स्पिन करते हो तो। हमारा 10 UC में स्पिन करने में बहुत सारा फायदा है। सबसे पहला फायदा मैं तुम्हें बता देता हूँ कि तुम देख सकते हो अगर तुम्हें ये सेट निकल जाता है तो फिर क्या ही कहने, ये सेट तो 10 UC में बहुत ज्यादा वर्थ it है। अगर ये गन भी निकल जाती है तो ये बहुत ज्यादा वर्थ it है। हर स्पिन पे तुम्हारा कुछ ना कुछ लक यहाँ पे इंक्रीज होता रहे। तो जैसे ही ये 100 हो जाएगा then तुम्हें एक बटरफ्लाई जैम मिल जाएगा, जिसके एक्सचेंज में तुम एक जैम में बहुत कुछ बाय कर सकते हो। तो एक बहुत ही जबरदस्त फायदा है। दूसरा फायदा तुम्हारा यहाँ पे ये है कि तुम इस बटरफ्लाई जैम से एक मटेरियल भी बाय कर सकते हो। कंप्लीट मटेरियल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। तुम यहाँ पे देख सकते हो एक कंप्लीट मटेरियल एक बटरफ्लाई जैम में मिल रहा है। हम अगर बटरफ्लाई जैम को छोड़ के दूसरे आइटम की बात करें जो इस इवेंट पे हमें मिलने वाला है तो वो है बटरफ्लाई जैम पीस। ये बटरफ्लाई जैम पीस भी बड़ी काम की चीज़ है। अगर तुम पूरे 50 बटरफ्लाई जैम पीस को कलेक्ट कर लेते हो तो तुम्हारा बेनिफिट इसमें ये होगा कि तुम एक बटरफ्लाई जैम इससे बाय कर सकते हो। ये हो गया एक फायदा। हर 5 बटरफ्लाई जैम पीस पे तुम्हें एक mini material यहाँ से मिल जाएगा, जो मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा है। तुम इस इवेंट से काफ़ी ज़्यादा mini material निकाल सकते हो और अगर तुम्हारी किस्मत सही से चलती है तो तुम एक कंप्लीट मटेरियल भी इससे निकाल सकते हो। ये हो गई complete detail about glacial bright set के बारे में। अब मैं तुम्हें जो बताने वाला हूँ ये अपडेट PUBG Korea में आ चुका है। ये एक यूसी स्पेंडिंग इवेंट होने वाला है, इसका नाम है uc consumption event. ये इवेंट मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम UC को स्पेंड करने पे तुम्हें बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रिवर्ड है। PUBG KR में तुम देख सकते हो क्या रिवर्ड्स मिल रहे हैं। PUBG Korea में यहाँ पे डोंगकेत्सु मेडल मिल रहे हैं जो तुम्हें सिर्फ PUBG Korea में ही देखने मिलेंगे। ये रिवर्ड 120 UC से स्टार्ट होते हैं, मतलब अगर तुम 120 UC खर्च करते हो तुम्हें ये एक मेडल मिल जाएगा। 500 UC पे फिर से एक और मेडल मिल जाएगा। उसके बाद अगर तुम 1700 UC खर्च करते हो तो तुम्हें पूरे 4 मेडल ये मिल जाएंगे। अगर तुम 3200 UC खर्चा करते हो तो तुम्हें एक कंप्लीट मटेरियल मिल जाएगा। उसके बाद में अगर तुम 6500 यूसी खर्च करते हो तो तुम्हें पूरे 10 मेडल मिल जाएंगे और उसी के साथ 10 पेंट की बॉटल भी मिल जाएंगी। देन अगर तुम 9000 यूसी स्पेंड करते हो तो तुम्हें 10 मेडल और भी मिल जाएंगे। इसके बाद अगर तुम 12000 यूसी स्पेंड करते हो तो तुम्हें फिर से 10 मेडल मिल जाएंगे। इसके बाद में अगर फिर तुम 16000 यूसी को स्पेंड करते हो तो तुम्हें फिर से एक और कंप्लीट मटेरियल मिल जाएगा। और फिर सबसे आखिर में जब तुम 25000 यूसी स्पेंड कर लेते हो तो तुम्हें एक कंप्लीट मटेरियल मिलने वाला है। इसी के साथ में 10 पेंट का बॉटल भी मिलने वाला है, जो एक बहुत ही ज़बरदस्त डील मुझे लगी। बात तो श्योर है कि BGMI में भी ये इवेंट 100% आने वाला है, लेकिन ये इवेंट BGMI में कब आता है इस चीज़ का मुझे कोई आइडिया नहीं। मे बी एक या दो वीक में ये इवेंट आ सकता है या फिर आने वाले कुछ एक दो दिन में ही ये इवेंट BGMI में आ सकता है। तुम कैसे इतना सारे यूसी स्पेंड कर पाओगे? तुम्हें सिंपली एक्टिविटी पैक बाय कर लेना है। अब एक्टिविटी पैक होता क्या है और तुम इसे कैसे बाय कर सकते हो, मैंने इस चीज़ पे एक कंप्लीट डिटेल वीडियो बनाया है, इसका लिंक तुम्हें मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा और उसी के साथ साथ आई बटन पे भी तुम्हें ये वीडियो मिल जाएगा। यही था जो तुम्हें आज के इस वीडियो में बताना था। अगर तुम्हारा ये वीडियो देखकर फायदा हुआ हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना। आई होप तुम्हें मेरा ये काम पसंद आया हो और ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर तुम्हें ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। मैं मिलता हूँ तुमसे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।